उत्तरी जर्मनी में आबादी, सड़कों और रेलवे पटरियों से दूर एक वीरान एयरफील्ड। ये ब्राउनश्वाइग टेक्निकल यूनिवर्सिटी के वैज्ञानिकों के लिए बढ़िया जगह है। वो छब्बीस किलो का अधिकतम वजन लेकर उड़ने वाले ड्रोनों का परीक्षण कर रहे हैं। इस आकार के हवाई उपकरणों के लिए व्यापक और सुरक्षित हवाई क्षेत्र जरूरी है। आज यहां तीन अलग अलग सिस्टम उड़ान भरेंगे, एक फिक्स्ड विंग ड्रोन और बाकी दो मल्टीकॉप्टर्स। पहले का नाम है मेसबार। ये एक उड़ती हुई प्रयोगशाला है।
ये प्रदूषण जांचने वाला ड्रोन है।
Das ist eine Schadstoffdrohne, also ein Messtechnikaufbau, um Schadstoffe zu messen.
इसमें प्रदूषक तत्वों को मापने के उपकरण लगे हैं।
Ähnlich wie die äh, Schadstoffmessstation an den Straßen misst die Station oder die, der Kopter äh, Rußpartikel, Feinstaub, Ozon und andere Schadstoffe.
ये सड़क किनारे बने निगरानी केंद्रों जैसा है। ये drone soot, particulate matter, ozone और बाकी हानिकारक पदार्थों की निगरानी करता है।
मेसबार को हाईवेज के पास तैनात किया जाएगा। इसे अलग अलग ऊंचाई वाले चेक पॉइंटों के ऊपर उड़ने और रेडियो ट्रांसमीटर के जरिए रियल टाइम में हवा की गुणवत्ता से जुड़ा डाटा भेजने के लिए प्रोग्राम किया जा सकता है। ब्राउनश्वाइग टीम अपने निगरानी ड्रोनों के जरिए अन्य रिसर्च प्रोजेक्ट्स में भी मदद कर रही है। इनमें से दो ड्रोन दो हज़ार सत्रह में आर्कटिक में शोध पोत पोलर स्टर्न से जुड़े थे। ध्रुवीय क्षेत्रों में ग्रीन हाउस गैस मीथेन के वितरण की निगरानी भी इनके कामों में शामिल था। इनके क्वाडकॉप्टर ने एक हज़ार मीटर तक की ऊंचाई पर मौजूद हवा के नमूने जमा किए थे। आज मेसबार एक छोटी उड़ान के बाद लौट आया है। टीम अपने दूसरे ड्रोन को तैयार कर रही है। इस फिक्स्ड विंग मॉडल का नाम है अलादीना। ये तापमान, नमी और हवा से जुड़े मौसम संबंधी आंकड़े और एरोसॉल्स जैसे सूक्ष्म कणों को भी मापता है।
Solche Daten bekommt man wirklich nur mit solchen fliegenden Systemen.
इस तरह के आंकड़े आप केवल ऐसे हवाई उपकरणों से ही जमा कर सकते हैं।
Also wenn man am Boden Messungen macht, dann bekommt man nicht mit, was sich weiter oben in der Atmosphäre tut.
जब आप ज़मीन से प्रदूषण जांचते हैं तब आपको नहीं पता होता कि ऊपर वातावरण में क्या स्थिति है।
Also es ist wichtig, dass man einfach die einzelnen Prozesse versteht, wie die zusammenwirken, um dann letztendlich ableiten zu können, auch was für Maßnahmen zum Beispiel wie wichtig sind.
सभी बारीकियां समझनी ज़रूरी हैं ताकि जान पाए कि कौन सा तरीका महत्वपूर्ण है।
अलादीना का काम है मौसम से जुड़े बुनियादी शोध के लिए आंकड़े जमा करना। जलवायु परिवर्तन से लड़ने और मौसम से जुड़े पूर्वानुमानों की सटीकता बढ़ाने के लिए भी ये जरूरी है। उड़ान भरना और जमीन पर उतरना दोनों रिमोट से कंट्रोल होते हैं। एक बार हवा में पहुंचने पर अलादीना अपने आप उड़ता है। ये ड्रोन जल्द ही बर्लिन के चक्कर लगाएगा, जमीन से पचास मीटर ऊपर। बर्लिन में ये मापेगा कि नए बर्लिन ब्रांडेनबुर्ग एयरपोर्ट ने कितना प्रदूषण बढ़ाया है।
अब बारी है एरो इंस्पेक्ट की। इसमें सौ मेगापिक्सल का कैमरा लगा है। ये पुराने बर्लिन ब्रांडेनबुर्ग एयरपोर्ट की इमारतों को स्कैन करेगा। इसकी बैटरियां बस चालीस मिनट चलती हैं, लेकिन इतने ही समय में ये पुरानी इमारतों के पैंतीस मीटर ऊपर से उड़कर तस्वीरें खींच लेगा। हर नब्बे सेंटीमीटर बाद ये एक हाई डेफिनेशन फोटो खींचता है। कंप्यूटर की मदद से इन तस्वीरों को एक थ्री डी मॉडल में बदल दिया जाता है। हालांकि इसका कैमरा केवल ऊपर से इमारतों की तस्वीर लेता है, लेकिन वे इतनी सटीक होती हैं कि वैज्ञानिक इमारत की छत पर लगी शीटों का बारीक से बारीक ब्यौरा देख सकते हैं।
An diesem Gebäude ist gezeigt, was geht, wenn man jetzt dieses Dach ähm, hochgenau für eine Bauwerksüberwachung ähm, erfassen müsste oder wollte, ähm, dann kann man daran Maße direkt abnehmen und kann also auch über längere Zeit beobachten, wie verändert sich ein Gebäude, wie verformt es sich.
ये इमारत दिखाती है कि हम क्या कर सकते हैं। अगर एक निर्माण निरीक्षण के लिए आपको इस छत का सही नक्शा बनाना हो तो आप ये माप ले सकते हैं और देख सकते हैं कि समय के साथ इमारत में क्या बदलाव आए और ये कैसे ख़राब हुई। हालांकि उससे उतना फ़र्क नहीं पड़ता जब तक कि ये छत ठीक रहे, लेकिन बात जब बड़ी क्रेनों या ट्रेनों के लिए बने रेल ट्रैक की हो तो आप सुनिश्चित करना चाहते हैं कि वक्त के साथ ये मुड़े ना और ना ही टूटें और ये अपनी जगह ना बदलें।
Bei diesem Dach ist das eher uninteressant vermutlich, aber wenn man sich beispielsweise Schienenanlagen von Kränen oder auch äh, für Züge anschaut, ähm, dann möchte man schon sicherstellen, dass die sich nicht verformen ähm, über die Zeit und dass die tatsächlich dort bleiben, ähm, wo sie mal waren.
अगर बदलाव आए भी तो आपको पता चल जाए।
Oder rechtzeitig erfahren, wenn sie es nicht mehr sind.
अलादीना में लगा नया ट्रांसमीटर ग्राउंड स्टेशन तक डेटा भेजने की प्रक्रिया को बेहतर बनाएगा। इस तरह की तकनीक बीते बरसों में बड़ी तेजी से उन्नत हुई है।
Drohnen kommen inzwischen überall zum Einsatz.
ड्रोनों का इस्तेमाल हर जगह हो रहा है।
Es gibt immer mehr Anwendungen, die sind einfach immer mehr verfügbar, werden immer günstiger und ähm, ja, die, die füllen so eine Lücke.
नई ऐप्स भी लगातार बन रही हैं। वो ज़्यादा उपलब्ध हैं और सस्ती हो रही हैं। ज़मीनी स्तर पर और विमानों से कई तरह के माप लिए जाते हैं, लेकिन वहाँ एक खाली जगह है।
Es gab ja bis jetzt viele Messungen vom Boden, Messungen mit dem Flugzeug, und, aber dazwischen ist so eine Lücke, Messungen auf kleinen Skalen, die man relativ günstig hinbekommen möchte.
ये ड्रोन उस खाली जगह को भरते हैं। छोटे स्तर की निगरानी कम खर्च में की जा सकती है।
Es gibt auch noch weitere Anwendungen, zum Beispiel, dass man versucht, Rehkitze mit Drohnen aufzuspüren.
इसका इस्तेमाल हिरणों के बच्चों की लोकेशन पता लगाने जैसे छोटे कामों में भी हो सकता है।
अब बहुत से किसान कटाई से पहले अपने घास के मैदानों को हवाई इंफ्रारेड कैमरे से स्कैन करते हैं, क्योंकि जब छोटे हिरन खतरा महसूस करते हैं तो वो नीचे झुककर एक जगह स्थिर हो जाते हैं। ऐसे में हवा में उड़ता इंफ्रारेड कैमरा उनके शरीर की गर्मी को पकड़ लेता है और ड्रोन पायलट बचाव दल को बता सकता है कि डरा हुआ जानवर कहाँ है।
Jetzt genau die Richtung. Noch ein bisschen, fünf Grad nach links, dann hast du es. Fünf Schritte noch.
हजारों छोटे हिरन हर साल कंबाइन मशीनों की चपेट में आकर मारे जाते हैं।
Vorsichtig hier runter. Und jetzt tragen wir es da drüben ins Biotop rein.
हम इसे वहाँ बायोटोप में ले जाएंगे।
बड़े पैमाने पर ड्रोन तैनात करने से कई नन्हे जानवर इस छिपे हुए बुरे अंजाम से बच जाएंगे। और ये ड्रोन तस्वीरें भी खींच सकता है। लंदन का इंपीरियल कॉलेज इसे पेड़ों से जुड़ी जांच के लिए इस्तेमाल करना चाहता है। वो दूर दराज के जंगली इलाकों में पेड़ों की सेहत जांचने के लिए डेटा इकट्ठा करेंगे।
ड्रोन तेजी से शोध के तौर तरीके बदल रहे हैं। ये सस्ते हैं और कई काम कर सकते हैं। ब्राउनश्वाइग टेक्निकल यूनिवर्सिटी के वैज्ञानिक लगातार अपने सिस्टम को बेहतर बना रहे हैं। ये उड़ते रोबोट बहुत कुछ कर सकते हैं।